अभी सब्य भक्त भगवान स्री सतनार्यां और सत्तै पूर्णमा जेव ठान का जो ग्रिशे है एकासी को भगवान सतनार्यां और सत्तै पूर्णमा को भोग लगाते हैं और इस दिन जो है चुकि देवता उचते हैं देवता का अर्थ जो है यहाँ पर इस तरीके से ना ले हैं कि जैसे लोग जे चेहें किवल जो है विशुम अगवान इउठ रहे हैं ये पिरकर्ती और पुरुस की अरादना है इस दिन पुरुस जो था जो पिरकर्ती है वो उसको जगाती है अपनी आकरशन सक्ती से तो पुरुस उचता है और वो चार महीने अभी ऐसे लगए गवान चार महीने से सु रही तो फिर पिरकर्ती कि काम कौन कर रही तो उसमें कहा जाता है कि पुरुस जो है पुरुस अथार जो है इस वर उस पिरकर्ती के लीला के कारण मतल के जो जैसे ये चौमासा जो आता है उससे लेकर और आज तक अला आज की दिवस्तक वो फिर अपने सुच्छं उस तरह से लोगों के अंदर जागती करते हैं ये जो जागती का मतलत है जैसे इसको बजा कर उठाना भगवान को तो उससे क्या होता है यह नहीं कि इन सब चीज बजा कर यह सब चीज बगवान और बरतन को बजा कर जागती प्रदान करी जाती है बगवान को और उस समय के जो मौसम के यह फल हैं और जो मजले फल फूल और वगएरा जो बूर हैं यह सब बगवान को बहुत अर्कित करा जाता है यह इस तरीके से संगाडे यह जो ऐसा क गंदिया यह सब इस सरी के से और दीब बगएरा है यह सब जलाने अब इसका जो हम आच्छा नो देखें यह चित्र नो देखें तो यह क्या है यह एक समाजिक तोर पर पहले सतिय के रुम्मा बनाया जाता है स्वातिक के चारों लेगिन अब यह जैसे यह सत्रान भगवान है एक साथ्नाया भगवान का इचित्र होता है और उसके अंदर दो इस्ट्री पूरस बना दिये जाती है जलत इसनाया च्छे जो विश्रुब्हान पड़श्ट करा गया तो असल में क्या था जबसे ब्रह्मदेव की उपासना बंद हो गई जगत में मंगद एक यह प्रकरती है, यह प्रकरती भी सोएगी, इसमें जो पुरुस परदान था, वो जोसे कहते हैं कि एक नॉर्मली क्या होता है, कि पुरुस में संसर्ग करा, रस्त करा, और वो तो अपना हट गया, तो फिर किसमें जागर्थी आती है, इस तरी अंदर जागर्थी आती है, वो उससे ये स्रस्टी हुई, जीव, जन्तू वगेरा, ये सब दो पहर बनाए जाती हैं वगेरा, ये सब जीव, और तरह तरह के जो पाएं, ये सब बन बन परकार के ब्रक्ष, ये सब बनाए जाती हैं, और ये पंच्तत, चांड, तारे, सूरज, ये सब इस तरीके के बनाए ज गई यहां चुकि मेरा सत्यासी मिशन के दुआरा इस तरी पुरुस की समानता का वर्णन है तो उसमें मैंने ये चीज निरमित कराई है कि तो सहज सवरूब में इस भक्त आए मैं गोला भाई आज जो है देवतानिकासी है आप जो है एक चित्रन बनाईए और मैं इसको फिर सोड़ा साथ लोग से लिए एक्स्विलेंड कर테ं तो ये सत्फनार बगभान हो बहुं ए ये सत्थही 10 कुरमा होई और इंसे जो अगर देखो जाओ इन से बंस इन से बंस अतार दिये दोनों से एक इवंस है लेकिन यह यहां ऐसे प्रदर्स इतना कर दिए चत्नर के रूब में पिर नीचे लियाई यह सारी स्रस्टी और संसार है जो कि हम सब लोगबाग हैं तो इस दिन ग्यार्मी कला बोलते हैं ग्यार्मी कला से मलब जैसे सोले कला हैं सोले कला में नम्मी तो हो जाती है यह राम नम्मी अभी गई है फिर उसके बाद दसहरा वगएरा चीज होती है फिर उसके बाद में इकास्टी के बाद से यह ग्यार्मी कला जो है बसे इस तरीके से ग्यारे कला हैं उनमें ग्यारे भाग हैं उसके तो उसकी जागरती ये दिखाई गई है और आज से क्या होगा आज से चीज आ जाएगी पूरण मासी जो है देव दिवाली कही जाती है उस दिव था सभी मिलकर दिपावली बनाती है एक समाजिक दिपावली है एक अध्यात्मिक दिपावली है एक जो हमसमाज में है परचलित में बहुत एक्सागी जो अभी गई है और एक अध्यात्मिक दिपावली उसको लोग क्या करते हैं अध्यात्मिक दिपावली है सुक् सुक्षमसरी निकलता है उसके लिए वो इस पर्षवी पर भरमर ना करें यह तो एक लोकिक बाते हैं लेकिन वो क्या करता है लोग जाकर दीपक जल में गंगा जल क्योंकि हमारे हैं गंगा जी सबसब पवित्र मानी जाती है जो उसकी साखा उपसाखा गंगा नहरें और जो हो हैं जिस भी इस तरीके से जो नाले हैं उनके जो कंगा से निकले वे उनमें अपने दीपक एक साली में जमाजगा लगाते हैं दीपक जो प्रतीक होता है यह पिंड है और यह इसमें जो हमारी एक तरीके से रीड है यह हमारा जो प्राहर सकती है और यह प्रजलन यह जोत जाती है जिससे हमारी जो सुक्षम सरीर में आत्मा हैं वो सब शांती को प्राप्त हों ये सब इशे है इसका है सारा देवठान का तो मैं इसी से कहुँगा कि आप एक काई ने बनाएं कि उसमें तो वो जैसे मैंने बताई करी दियल में सत्नारैन की खताथी हो ब्रह्म की उपासना बंदोने से ही सच्च में जितना ब्रह्मन सबका है जो वो पहले ब्रह्म की अराधना करता था वो विश्णु जी के अराधना और सिव जी के अराधना नहीं थी उस सबसे पहले ब्रह्म की अराधना थी तो ब्रह्म की ज्यान की वज़े से उन्हें ब्रह् वानना। सिव focus के देवतां हैं, प्रहम चरह मोंक्ष को अ सन्यास और सन्यास वानप्रव शन्यास को सिलसे समंद्ध तो ये उस स्वारि काल पनिया लिए ब्रह्म की उपासना बार जो भारत में विश्नु भगवान और शिवका दो पार्ट में बट गे उत्राएं और दच्छाएं तो इस विश्नु पहले की उपासना बंद हो गई नतीजह क्या हुआ दो बाग में बट गए और ये सब एक तरीके से ब्रह्मा विश्नु ब्रह्मा विश्नु के रूब में और उनके अंदर ये लिए दिखा दिए गई सुट्व और प्रस औरना बगवान उसके 정부 सत्कून ब्रह्मा विश्नु न महस्त ये सारी चीजह है तो इसमें सत्नायः भगवान ए मूल में इनसे पह स्ञाइमी के सारी ठीक है अज़ के हैं, सजाते हैं, आज के दिल से शुकारण को शुमारम हो दाता है। वे अधाम नहीं कर्णा करणा है, आज देव खाने कर्षी का बहुत हुँ शुक परवे, आज हमान वान नारान चार माई के बाद जा गहे हैं, उसको उसमें उस तो मरा आजाता है। आज सबस्टी में नहीं जागिती आएगी, एक नहीं जो जाला हुआ। आज सबी को देव खाने कर्षी, बहुत हो शुका हो रहा है। पाद देव खाने कर्षी के आज सबस्टी में जागिती आएगाएं। इसे चाहदी ब्याहं हैं, भूरत सशाय और लिभी जागिती है। पुदी जिए। चैसात्य मौम्प सध्यानव हैं, रहां मनमाद बढ़ायां। आदेव टार्मिकासी गें पावन परुवान को सभी को हार्दी सुपाना देवादाएं